गत डेड़ वर्सों से इस योग साधना यस्वीर आसरम में लगातार घर वापसी अब्यान चलावा है बड़ी-बड़ी संख्याओं में मुसलमान भाई बेहन यहां घर वापसी कर रहे हैं दस अजार मुसलिम एक साध बन गए हिंदू आज सदमे में है मौलाना और इसाई धर्म के लोग क्या सच में छट्तस गड़ के 1100 इसाईयों ने हिंदू धर्म अपनाया क्या सच में रोशनी बेगम अब बन चुकी हैं रुद्धी गुपता कैसे आसिफ नाम का युवा प्रिया चलिए सब जानते हैं आज की वीडियो में वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप एक सच्चे हिंदू हैं तो सब्सक्राइब करें फाक्ट मंत्रा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को आल पर लगाएं ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो रिकॉर्ड तोड घरवापसी जी हाँ सई सुना आपने लगातार बढ़ती जारी घरवापसी की संख्या दिन बादिन घरवापसी के आकड़ों में जाफा होता जा रहा है नाकड़ों में वे सबी धर्म के लोग शामिल हैं जो किसी समय पर हिंदू धर्म को अपनाना नहीं हैं बलकि वो सबी तो खुले आम कहा रहे हैं कि हिंदू धर्म से अच्छा कोई धर्म नहीं है हिंदू धर्म की सब्वेता इसके विचार परमपराय और संस्कृती हर चीज एकड़म निराली है जो हर किसी को आकरशत करती है दोस्तों बात अगर दोहजार तेईस की हो तो भ दस हिसाई परिवारों के 35 लोगों ने सनातन धर्म को अपना लिया ये बात है दो जनवरी 2030 की जब शक्रॉली शित्र में जरानी कला गाउं के पथावारी माता मंदर के एक विसेश कारिकरम कायोजन हुआ और इस दोरान 35 लोग हवन अनुष्ठान में शामिल हुए और सनात धर्म को अपनाया वहीं 16 जनवरी को एटा जले के श्रबनम ने हिंदू धर्म अपनाया और अपना नामनेहा पाठक रख लिया यही नहीं उससे कोमेश पाठक नाम के हिंदू लड़के से शादी भी कर ली जनवरी का हंकड़ा यहीं खत्म ही होता 19 जनवरी को 36 गड़ के मह समुद जले में लगबग 35 परिवारों के करीब 1100 एसाईयों ने हिंदू धर्म को अपनाया इस दोरान भाजपा नेता प्रबल प्रताप सिंग जुवैद ने सबी के पैरों को गंगा जल से शुद्ध किया दोस्तों बागिश्वर धाम से तो आप सभी अच्छे से वाकिफ के मुरैना में रहने वाले सलीम खान ने सुखराम दास नाम रख कर हिंदू धर्म को अपना लिया ये तो केवल एक ही महीने की बात है जोनाब आगे देखिए आप हैरान रह जाएंगे एक फरवरी 2023 को जारखन के लोहर दग्गा में 13 मेंबर की फैमली ने इसाई धर्म को छ किया कि उनके समोदाय के कुछ लोग उनके पैत्रक घर को नश्ट करने का प्लान बना रहे थे जहां अब यूसूफ एक मंदर बनाने का एराद अब रखते हैं चंडीगड की नाजिश खान जिनोंने हिंदू धर्म अपना कर पूजा नाम रख लिया वहीं तेरा फरवरी को दिली के आरे समाज मंदी में अजय कुमार के साथ शादी भी कर ली उनीस फरवरी को बागेश्वर धाम में 220 कंवर्टेड इसाई हिंदू धर्म में वापस लोटाए यह नहीं 36 गड़ में 21 फरवरी को करीब 250 लोगों ने हिंदू धर्म में वापसी की जो कभी इसाई धर्म को मानने वाले थे 27 फरवरी को 142 लोग इसाई धर्म को चोड़कर सनातन धर्म में वापस आ गये वहीं 28 फरवरी को आगरा यूपी की नर्गिस ने हिंदू धर्म अपनाया और मैन पूरी के आलोक से शादी कर ली दोस्तों आंकडे बड़े ही शौकिंग है चलिए आपको मा परिवार ने हिंदू धर्म को अपनाया जिनोंने करीब 9 साल पहले इसाई धर्म को अपनाया था वहीं 10 अपरेल को यूपी कायनपूर के एक मंदर में रहमत अली ने हिंदू धर्म अपना लिया जिने अबृत्क नाम से जाना जाता है 17 अपरेल को यूपी बरेली में सबीन अनाम के एक मुस्लिम लड़की ने अगस्त मुनी के आश्रम में हिंदू धर्म को अपनाया और सूमपाल से शादी कर अपना नाम सूनल रख लिया खबरों के अनुसार अगस्त मुनी आश्रम में 64 से जादा मुस्लिम लड़की ने हिंदू लड़कों से शादी कर लिया और वहीं 20 अपरेल को मुस्लिम रड़की रोष्णी बेगम ने हिंदू धर्म अपनाया और श्रिमम गुपता से शादी कर रुद्धी गुपता बन गई यहीं नहीं 24 अपरेल को मद्धिप्रदेश के सागर जिले में पंड़त धरेंदर श्रास्तरी के सामने लगबक 50 से ज़्यादा परिवारों ने हिंदू धर्म को अपनाया और यह सब इसाई थे रिपोर्ट के अनुसार मई में ऐसा केस सामने नहीं आया मैं जून 2023 में दो मुस्लिम रड़कियों ने अपने प्रेमियों के साथ शादी की और अपना नाम बदल कर हिंदू धर्म को अपनाया जिसमें से एक सीतापुर की रूबियां है जिनोंने प्रदीप यादव से शादी कर अपना नाम रजनी रख लिया वहीं बाहराईज की रूबियना खान ने शेश कुमार अवस्ती से शादी कर रूबिय अवस्ती बन गई मैं यूपी कानपूर के मुस्लिम मैला रानी बेगम ने अपने बेटे के साथ हिंदू धर्म को अपना लिया महिला ने दावा किया कि उनके बेटे जुनायाद की आखे बच्पन में चली गई थी एक मंदर में प्रसाद चड़ाने के बाद रौशनी वापस आ गई इसी कड़ी में 15 जून को पाकस्तानी सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर मौमद शायान अली ने हिंदू धर्म को अपनाया और ट्वीट करके अपनी घर वापसी का ऐलान किया मैं यूपी मजफर पर जिले की एक मुस्लिम लड़की आईशा ने घर वापसी सामरो में हिंदू धर्म अपनाया और फरीदाबाद में रवी नाम के लड़के से शादी की और अपना नाम आईशा से आशा रख लिया 19 जून को बरेली की शेहनाज ने अगस्त मुनियासरम में हिंदू धर्म को अपनाया और पवन से शादी करारो ही बन गई अब बात करते हैं जुलाई की दो जुलाई यूपी कौशामबी की शबान ने हिंदू धर्म अपनाया और एक मंदर में हिंदू व्यक्ती बबलू से शादी की इस तरह रामपुर जिले की एक मैला शायस्ता अली ने हिंदू धर्म अपनाया और सीमा नाम रख लिया इस तरह जुलाई में घर वापसी के और भी केसिस सामने आए जिसमें यूपी की शामली की शानम खातून और बरेली जिले की फरजाना भी शामल है वहीं अगस्त महीने में नौईरा की मुस्लिम मैला नफीसा ने अपने साथी कुलदीब ठाकुर से शादी करने के लिए हिंदू धर्म अपनाया इसी तरह गाजियाबाद मामला भी शामल है जिसमें एक बच्चे समय चार लोगों ने इसलाम छोड़कर हिंदू धर्म अपना लिया अब आता अक्टूबर इस महीने की एक तारीक को यूपी के बरेली में उस जमा नाम की एक मुस्लिम मैला ने घर वापसी की वहीं तीन आक्टूबर को बरेली की ही श्रबाना ने अपने प्रेमीर विंद से शादी की और हिंदू धर्म अपनाया और श्रिवानी नाब रख लिया इस महीने में ऐसे और भी मामले शामल है जिसमें बरेली की खुश्बू बानों और मुरादाबाद की फिज़ा भी शामल है जिन्होंने हिंदू धर्म को अपनाया वहीं नमबर की पांस तारी को यूपी के जौन पूर जिले में 36 परिवार जो एसाई धर्म में बदल गए थे वापस हिंदू धर्म में आ गए 10 नमबर को शाजाँपूर के मुस्कान सुदिक्की ने सीतापूर में हिंदू धर्म अपनाया इस कड़ी में 26 नमबर को गाजियाबाद के मामला सामने आया जहां दो घर वापसी हुई जहां अब आसिफ नाम का युवा काकाश चोहान बन गया वहीं उसकी पत्नी सुमया खान प्रिया बन गई इस तरह इस महीने में यूपी सीतापूर जिले की आफरीन नाम की लड़की निशा बन चुकी है अब लिश्ट में आखरी महीने में आप पहुँचे हैं और वाकई में इतनी सारी घर वापसी की खबर सुनकर आप अपने कानों पर विश्वास नहीं कर पा रहे होंगे वाकई में ये हिंदो धर्म की महीमा है जो सभी को मंत्रमुग्द कर रही है खैर 5 दिसमबर 2023 को यूपी सितापुर के एक मुस्लिम रड़की सूफिया ने घर वापसी सामारों में शामिलोकर हिंदो धर्म को अपनाया आज उसे अंजली नाम से जाना जाता है वहीं 8 दिसमबर को यूपी के और या जले में मुस्लिम मैला जिसका नाम निकद था हिंदो धर्म अपनाया उन्हें आज निहा के नाम से जाना जाता है दिसम्बर मैने की 27 तारीक को यूपी के फते पुर जले में ऐसा ही केस सामने आया जिसमें शाबिया नाम के एक मुस्लिम रड़की न अपने परिवार के खलाब जाकर अपने हिंदू प्रेमी संजय के साथ शादी के और हिंदू धर्म भी अपनाया जिसके बाद अब शाबिय जो वाकई में हरान करने वाला है वैसे आपको वीडियो कैसी लगी कॉमेंट करके बदाएं वीडियो को लाइक शेयर करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके बल आइकन को प्रस करना ना बोले मिलते अगली वीडियो में बाई बाई